हम लोग इत्वार के दिन सब लोग दिलिए के लोग बैटके तह करते हैं कि लौकडाउन को आगे बढ़ाना है किनी बढ़ाना बढ़ाना है तो कितना बढ़ाना है अभी जो मौजूदा लॉक्डाउन है वो कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है आज फिर से हम सब दिल्ली के लोगों को टै करना है कि लॉक्डाउन बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए अनलॉक होना चाहिए नहीं होना चाहिए हम सब लोगों को मिल के ये तै करना है अप्रेल के महीने में जब ये सेकंड वेव पूरे देश के अंदर आई थी इतनी खतरनाक वेव थी दिल्ली सबसे पहला राज्य था जिसने हम सब लोगों ने ये देखा कि ये वेव बहुत खतरनाक है और सबसे पहले लोकडाउन देश के अंदर दिल्ली में लगाया गया अप्रेल के महीने में एक दिन ऐसा आया था जब संक्रमंदर 36 प्रतिशत पहुँच गई थी यानि कि 100 लोगों के हम टेस्टिंग करते थे तो 36 लोग उसमें पॉजिटिव मिलते थे पिछले 24 घंटे का मैं आपको आकड़ा बताऊं तो ये संक्रमंदर धाई प्रतिशत के भी नीचे चली गई है यानि कि अब 100 लोगों की हम टेस्टिंग करते हैं तो उसमें धाई लोग संक्रमित पाए जाते हैं पिछले 24 घंटे में 1600 केस पाए गए हैं दिल्ली के अंदर 28,000 से 1600 तो दिल्ली के अंदर करोना की रफ्तार काफी कम हुई है पिछले एक महिने में कई सारी समस्याइं आई उन सारी समस्याओं का हम सब लोगों ने मिल के मुकाबला किया दिल्ली के 2 करोड लोगों ने एक परिवार की तरह मिल के मुकाबला किया खास कर ऑक्सीजन की बहुत बड़ी समस्याँ आई थी लेकिन सब ने मिल के इसमें सब का सहयोग मिला दिल्ली के लोगों ने केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट ने दिली हाई कोर्ट ने सब ने सहयोग किया और ऑक्सीजन की समस्या का भी समाधान निकला अब वैक्सिन की बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वैक्सिन की बहुत कमी महसूस हो रही है लेकि मुझे विश्वास है जैसे हमने बड़ी- समस्या का समाधान किया है ऐसे वैक्सिन की समस्या का भी समाधान निकलेगा हम मिलके निकालेंगे वैक्सिन की जो कमी हो रही है मुझे पूरी विश्वास है इस कमी को भी हम सब लोग मिलके ठीक करेंगे तो युद्ध भी बाकी है अभी पूरा नहीं हुआ है और अभी भी हजार से ज़ादा केस आ रहे है तो पिछले 24 घंटों में मैंने खूब लोगों से पूछा क्या करना चाहिए जो भी निरने होगा हम मिलके लेंगे दिल्ली के लोग मिलके निरने लेंगे तो एक आमराई ये बन रही है लोगों की कि एक हफ़ते के लिए लॉक्डाउन और बढ़ा देना चाहिए क्योंकि अभी अगर लॉक्डाउन खोल दिया और जो जो कुछ हमने पिछले एक महिने की इतनी कड़ी मेहनत संघर्ष और त्याग की वज़े से पाया है कहीं वो खतम ना हो जाए तो सब की आमराई ये है कि एक हफ़ते के लिए और लॉक्डाउन खोल देना चाहिए तो दिली सरकार ने ये निरने लिया है कि एक हफ़ते के लिए लॉक्डाउन और बढ़ाया जा रहा है अगले सोंगवार 31 तारिख की सुबह 5 बेजे तक के लिए लॉक्डाउन बढ़ाया जा रहा है अगर केसिज के घटने का सिलसिला इसी तरह से जारी रहा अगले एक हफ़ते भी मैं आप सब लोगों से अपील है निवेदन है जैसे आपने अभी तक सहयोग किया आपने अभी तक कठोर अनुशासन का पालन किया लॉकडाउन को फॉलो किया इसी तरह से आप आगे भी जारी रखेंगे करोना के नियमों को आगे भी फॉलो करेंगे अगर इसी तरह से केसिज के कम होने का सिलसिला जारी रहा तो 31 तारिक से फिर हम अनलॉक की प्रक्रिया चालो करेंगे एक दम से अनलॉक करना ठीक नहीं रहेगा तो वो भी धीरे-धीरे-धीरे-धीरे कुछ-कुछ-कुछ-कुछ गतीविधियों को 31 तारिक से फिर हम खोलना चालो करेंगे लेकिन अभी सब की राए के मताबिक मैं दिल्ली के लोगों के राए के मताबिक एक हफ़ते के लिए हम लोग लॉक्डाउन और बढ़ाने जा रहे हैं इस वक्त हमारी सबसे टॉप प्रायरिटी है कि किस तरह से दिल्ली के दो करोड लोगों को वैक्सिन जल्द से जल्द लगाई जा सके हमने दिल्ली में सारी विवस्था बना लिये कि तीन महिने के अंदर दिल्ली के सब लोगों को हम वैक्सिन लगा सकते हैं लेकिन वैक्सिन की कमी है पूरे देश के अंदर कमी है कहा जा रहा है कि तीसरी वेव आएगी तीसरी वेव आएगी हमें तीसरी वेव का पूरी शिद्दत के साथ तैयारी करनी है तो हमारी पहली प्राथमिक्ता तो यह है कि वैक्सिन लग जाए अगर वैक्सिन लग गई तो शायद तीसरी वेव ना आए अगर वैक्सिन सब को लग गई तो शायद तीसरी वेव से हम लोग बच सकें तो एक तरफ तो हम सब को वैक्सिन लगाने की तैयारी कर रहे हैं जल्द से जल्द लगाने की तैयारी कर रहे ह सब के सामने कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी हो सके केंदर सरकार से दूसरी कमपनियों से कमपनियों से भी सबसे मैं खुद बात कर रहा हूं जितनी विदेशी कमपनिया हों चाहे भारत की कमपनिया हों कि कैसे हम जादा से जादा वैक्सिन लगा सकें कोई चाहे कितने लोगों के लिए अपने लोगों के लिए वैक्सिन मिल जाए तो एक तरफ हमारी यह तैयारी चल रही है और दूसरी तरफ खुदना खास्ता तीसरी वैव आती है तो हम उसकी सारी तैयारियां कर रहे हैं कितने बेड जरूरत पड़ेगी कितने और आईसीव बनाने की जरूरत है कितनी और ऑक्सिजन की जरूरत है ऑक्सिजन टैंकर खरीदने की जरूरत है ऑक्सिजन के स्टोरिज टैंक बनाने की जर रही है लेकिन भगवान ना करे कोई तीसरी विव आये भगवान करे कि सब लोग सुख शांती और स्वस्त रहें नमस्कार